Hello everyone, welcome back to my channel. तो मकरसंक्रांति आ गए हैं, तो आज हम बनाएंगे तिल गुड़ और मूंगफली से लड्डू, जो बहुत ही healthy होता है और बहुत ही जल्दी ये बन जाता है। तो चलिए देखते हैं healthy लड्डू को कैसे बनाना है। अगर आप लोगों को मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ इन्हें लाइक ज़रूर कीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा ताकि आने वाले न्यू वीडियो का नोटिफिकेशन आप लोग को मिलता रहे। तो चलिए हम लड्डू बनाते हैं। तो लड्डू बनाने के लिए हम यहाँ पे कढ़ाई को गरम कर लिए हैं और फ्लेम को हम एकदम लो कर दिए हैं। और अब हम एक कप मूंगफली लेंगे और इन्हें हम भून लेंगे। और मूंगफली को लो फ्लेम पे अच्छी तरह से पाँच से छः मिनट तक भूनें ताकि वो अच्छी तरह से क्रिस्पी हो जाए। पाँच छः मिनट आपको लग जाएंगे मूंगफली को भूनते हुए। और ये देखिए हमने मूंगफली को अच्छी तरह से भून लिए हैं और अब हम इन्हें एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इन्हें हम ठंडा होने के लिए छोड़ देते हैं। और अब हम सेम कढ़ाई में ही एक कप तिल लेंगे। ये उजला वाला तिल है, सादा तिल। तो इन्हें भी हम लो फ्लेम पे, ये इसमें ज़्यादा टाइम आपको भुनने में नहीं लगेगा, तीन से चार मिनट में ये भुन जाता है। और इन्हें भी आप लो फ्लेम पे ही भूनें और लगातार चलाते रहने तो थोड़ा सा लग जाएगा तो जल सकता है। तो हम यहाँ पे दो से तीन मिनट तक तिल को भून लिए हैं। और तिल जब भुनाता है थोड़ा सा फूल जाएगा और हल्का सा ब्राउन टाइप का दिखने लगेगा, तो आप समझ जाइए कि तिल भुनकर तैयार हो गया है। तो अरे देखिए हमने अच्छी तरह से तिल की भुनाई कर ली है। तो अब हम इन्हें भी एक प्लेट में निकाल लेते हैं और इन्हें भी हम ठंडा कर लेंगे। मूंगफली को भी हम ठंडा करेंगे और तिल को भी ठंडा करेंगे। और मूंगफली को ठंडा हो जाने के बाद हम उनका छिलके को उतार लिए हैं। ये देखिए इस तरह से छिलके उतार लीजिए। और इधर तिल भी ठंडा हो गया है। तो अब हम इन्हें ग्राइंड करेंगे। तो ग्राइंड करने से पहले हम थोड़ा सा तिल में से आधा अलग कर लेंगे, इसे हम साबुत ही रखेंगे और बाकी तिल को हम दरदरा ग्राइंड कर लेंगे। तो पहले हम दरदरा ग्राइंड कर लिए हैं। यहाँ पे मूंगफली को सबसे पहले ग्राइंड कर लिए हैं दरदरा, और अब हम तिल को भी दरदरा ग्राइंड करके एक प्लेट में ले लेते हैं। ये देखिए दोनों को हम अच्छी तरह से ग्राइंड कर लिए हैं। तो अब हम इनकी चाशनी बनाएंगे। तो कढ़ाई में हम गुड़ को डालेंगे। तो यहाँ पे हम दो कप, एक कप मूंगफली लिए थे और एक कप तिल, तो यहाँ पे हम एक कप गुड़ ले रहे हैं। आप गुड़ के जगह पे चीनी भी ले सकते हैं, लेकिन गुड़ बहुत ही अच्छा होता है विंटर के लिए, तो गुड़ में ही लड्डू बनाएं, बहुत ही टेस्टी होगा। और इसमें पानी वानी कुछ भी मिक्स नहीं करना है, ओनली इन्हें मेल्ट कर लेना है। और अब हम इसमें डालेंगे, देखिए हल्का सा मेल्ट होना शुरू हो गया। हम इसमें एकदम हाफ टी स्पून के करीब घी ऐड कर देंगे ताकि लड्डू बहुत सॉफ्ट हो। और चार से पाँच हरी इलायची क्रश करके हम इसमें ऐड कर दिए हैं और इन्हें हम लो फ्लेम पे ही मेल्ट होने देंगे।
दो से तीन मिनट आपको मेल्ट करने में लग जाएँगे। और ये देखिए ये देखिए हल्का सा बबल आने लगेगा इस टाइप से तो समझ जाइए कि आपका चाशनी एकदम परफेक्ट है। इसमें कोई भी तार नहीं बनाना है तो हल्का सा मेल्ट हो जाए और उसमें हल्का बबल आने लगेगा। तब हम इसमें ऐड कर देंगे जो हम ग्राइंड करके तिल रखे हुए थे, वो हम इसमें ऐड कर देंगे। और साथ में ही हम ऐड कर देंगे जो हम साबुत तिल भी रखे थे, वो भी हम इसमें ऐड कर देंगे। और यहाँ पे हम गैस को बंद कर देंगे और अच्छी तरह इन्हें हम मिक्स कर देंगे। और थोड़ा सा इन्हें हम ठंडा करेंगे, तब हम इनका लड्डू बनाएँगे। तो पहले इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लें और हल्का जब गर्म रहे उसी समय हमें लड्डू को बना लेना है। तो ये देखिए हमने अच्छी तरह से मिक्स कर ली है। अब हम इन्हें थोड़ा सा ठंडा करेंगे। तो एक बार इस लड्डू को अपने घर में ज़रूर बनाकर देखिएगा, आप लोग को बहुत पसंद आएगा, बहुत इजी तरीके से घर में बन जाता है। और ये देखिए हमने ये जो मिक्सचर है लड्डू वाला ठंडा कर लिए हैं और अब हम इन्हें थोड़ा सा हाथ में पानी लगा लेंगे और साइड से एक पोर्शन लेंगे और इस तरह से इन्हें बना लेंगे लड्डू। देखिए कितना आसानी से बन रहा है। इसी तरीके से आप लड्डू को बना लें। अगर आपको लड्डू बनाने में दिक्कत आ रही है तो क्या कीजिए कि फिर से उसे आप गैस पे चढ़ा लीजिए और एक से दो मिनट तक इन्हें गैस पे ही गर्म कर लीजिए तो वो भी आसानी से बन जाएगा। ये एक नया ट्रिक है तो इस ट्रिक को ज़रूर अपनाइएगा अगर आपका लड्डू नहीं बनता है तो। देखिए लड्डू हम इस तरह से सारे लड्डू को बनाकर तैयार कर लेंगे। और ये देखिए सारे लड्डू हम बनाकर तैयार कर लिए हैं। और ये बहुत ही सॉफ्ट लड्डू बनता है, एकदम मुंह में घुल जाने वाला। एक तोड़ के मैं दिखा दे रही हूँ। तो ये देखिए कितना सॉफ्ट है, बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस विंटर पे ज़रूर ट्राई कीजिएगा, आप लोग को बहुत बस पसंद आएगा। Thank you.